नमस्कार, MP News में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आपके साथ मैं हूं श्रद्धा बुंदेला। तो मध्य प्रदेश में राजनीतिक गरमाने में बहुत ज्यादा समय नहीं लगता, एक बयान की देरी होती है और उस पर पलटवार आना जो है वो शुरू हो जाते हैं। हम आपको बता दें कि दिग्विजय सिंह ने एक बयान दिया है और उस पर ज्योतिरादित्य सिंधिया का पलटवार भी आया है। किस तरह का बयान दिया गया है और किस तरह का पलटवार आया है, ये जानते हैं हमारे सहयोगी नमन मटके से। नमन, एक बयान दिग्विजय सिंह के द्वारा दिया गया है और काफी चर्चाओं में भी ये बयान बना हुआ है और पलटवार जो ज्योतिरादित्य सिंधिया ने दिया है बड़ा ही तेजी से दिया है और दिग्विजय सिंह का कहीं ना कहीं अब उस पर भी पलटवार आ सकता है। किस तरह का बयान है ये और कब और कहाँ दिया गया है?
जी देखिए, बिल्कुल मध्य प्रदेश की सियासत में एक बार फिर से जो है उबाल आ गया है। यदि हम बात करें तो केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया और राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह दोनों ही अपने अपने बयानों को लेकर आमने सामने नजर आ रहे हैं। पिछले दिनों केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है वो दिग्गी राजा के गढ़ यानी राघोगढ़ पहुंचे थे। वहां पर उन्होंने एक जनसभा को तो संबोधित किया ही किया था, साथ ही उन्होंने एक जो हम कहें दिग्विजय सिंह के करीबी हैं उनको भारतीय जनता पार्टी में शामिल करने में भी सफलता हासिल की थी। वहीं इसके बाद दिग्विजय सिंह का जो दर्द है वो बढ़ता चला गया और इसके बाद जब दिग्विजय सिंह एक सभा में गए तो उन्होंने ज्योतिरादित्य सिंधिया पर गद्दार कहते हुए निशाना भी साध दिया। कुल मिलाकर यदि देखा जाए तो दिग्विजय सिंह जब से, यदि हम बात करें ज्योतिरादित्य सिंधिया ने जब से जो है भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है, उसके बाद से दिग्विजय सिंह जो है वो लगातार ज्योतिरादित्य सिंधिया पर निशाना साधते नजर आ रहे हैं और उसमें जो है वो मुख्य रूप से गद्दार जैसे शब्दों का इस्तेमाल करते भी यहाँ पर नजर आते हैं। वहीं एक बार फिर उन्होंने जब सभाओं में इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया तो लाजमी था कि भारतीय जनता पार्टी की ओर से लगातार प्रतिक्रियाएं आई और इन प्रतिक्रियाओं का एक बार फिर से जो है कांग्रेस की तरफ से जवाब दिया गया। यदि देखा जाए तो कुल मिलाकर ये जो दौर था सियासत का, ये मध्य प्रदेश में दिन भर चलता रहा, जहां पर बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही इस बयान को लेकर के आमने सामने नजर आए। यदि हम बात करें तो पिछले दिनों जब ज्योतिरादित्य सिंधिया राघोगढ़ गए थे तब उन्होंने वहां पर जो है बिना नाम लिए दिग्विजय सिंह और JayvarshanSingh दोनों पर ही जो है तीखे हमले किए थे, जिसके बाद कहीं ना कहीं दिग्विजय सिंह जब सभाओं में गए तो उन्होंने ज्योतिरादित्य सिंधिया को अपना निशाना बनाया। वहीं उसके बाद यदि हम बात करें तो फिर से जो है ज्योतिरादित्य सिंधिया ने दिग्विजय सिंह के बयान को लेकर के अपनी प्रतिक्रिया भी यहाँ पर दे दी है और कुल मिलाकर इन दिग्विजय सिंह और ज्योतिरादित्य सिंधिया दोनों ही नेताओं की इस बयान को लेकर के जो बहस जड़ी है उससे कहना कि मध्य प्रदेश की सियासत में एक बार फिर से उबाल आता दिख रहा है।
आ, आपने नमन बात की ज्योतिरादित्य सिंधिया की। अभी आ, हाल ही में ज्योतिरादित्य सिंधिया जो हैं वो राघोगढ़ गए थे। वहां पर लगता है ऐसा कि जैसे दिग्विजय सिंह की नींव हिलाने के लिए गए थे। क्या लगता है आपको किस तरह का माहौल वहां पर बना हुआ है? क्योंकि ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा है कि मैं बार बार राघोगढ़ आऊंगा। क्या कुछ कहना है आपका?
जी देखिए, बिल्कुल ये तो बिल्कुल सही है कि लंबे वक्त के बाद केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जो हैं वो दिग्गी राजा के गढ़ राघोगढ़ पहुंचे थे और वहां पर उन्होंने जिस तरह से जनसभा को संबोधित किया और जो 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 जोश वहां पर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने राघोगढ़ में दिखाया, उससे स्पष्ट तौर पर यह संकेत मिल रहे हैं कि आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी जरूर दिग्विजय सिंह की नींव हिलाने की कोशिश करती नजर आ रही है। यदि हम बात करें तो लंबे वक्त से दिग्विजय सिंह और उनके पुत्र जयवर्धन सिंह जो है वो लगातार राघोगढ़ पर अपना कब्जा जो है जमाते नजर आए हैं, राघोगढ़ से राघोगढ़ से जो है सियासत करते नजर आए हैं, जिसके बाद कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की नजर अब राघोगढ़ की ओर हम कहें कि जा चुकी है। और यही कारण है कि केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जब राघोगढ़ पहुंचे तो न सिर्फ उन्होंने जनता को सौगातें दी और साथ ही साथ दिग्विजय सिंह के जो करीबी नेता माने जाते थे उनको भी भारतीय जनता पार्टी में शामिल कर लिया। यही कारण है कि अब लगातार इस बात के कयास लगाए जा रहे हैं और जिस प्रकार से ज्योतिरादित्य सिंधिया ने संकेत दिए हैं कि वे भी अब बार बार राघोगढ़ का रुख करेंगे, इससे स्पष्ट तौर पर इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है कि आने वाले समय में किस तरह से भारतीय जनता पार्टी जो है वो दिग्विजय सिंह को चुनौती देने के मूड में नजर आ रही है। और साथ ही साथ उनके जो पुत्र हैं कांग्रेस विधायक जयवर्धन सिंह, उनके लिए आने वाले दिनों में किस तरह से जो है राह मुश्किल होती चली जाएगी, उससे इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है। यदि हम बात करें तो जयवर्धन सिंह युवा चेहरे हैं और लगातार जो है मैदानी सियासत में उनका काफी रुख रहा है और काफी मैदानी सियासत करते नजर आए हैं। तो कहीं ना कहीं जयवर्धन सिंह की काफी सक्रियता जो है वो राघवगढ़ में मानी जाती है और युवा चेहरे वो कांग्रेस के माने जाते हैं। साथ ही साथ कांग्रेस का भविष्य भी जयवर्धन सिंह के तौर पर देखा जाता है। यही कारण है कि भारतीय जनता पार्टी अब एक तरह से जो दिग्विजय सिंह की जहां पर नींव हिलाना चाहती है तो वहीं वो जो जयवर्धन सिंह के जो रास्ते हैं उसमें भी खलल डालने की पूरी पूरी कोशिश करती नजर आ रही है।
जी नमन, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी जो है वो साझा करने के लिए। तो MP News में फिलहाल इतना ही, हम फिर हाजिर होंगे कुछ न्यू अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।